हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में investment के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हम सभी ने अपने आसपास हर जगह पे investment टर्म को सुना हुआ है, राइट। हम किसी भी प्लेटफॉर्म पे हों, सोशल मीडिया पे हों, टीवी देख रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो या एड में, आपको हर जगह investment के बारे में सुनने को मिल जाता है। सो बेसिकली investment है क्या, पहले हम इस बारे में जानते हैं। देखिए, investment का मतलब होता है प्रॉफिट करना। लिटरल मीनिंग की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब प्रॉफिट बनाना, इनकम करना, इनकम को प्रोड्यूस करना, मनी को ग्रो करना, उसी को हम कहते हैं investment करना, है ना। पर आप इस चीज़ से कंफ्यूज मत होइए, क्योंकि जब टर्मिनोलॉजी की हम बात कर रहे हैं तो जनरली कहा जाता है कि सेविंग्स करनी चाहिए, investment करनी चाहिए, हमें अपनी सेविंग्स पे ध्यान देना चाहिए, हमें investment पे ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पे सेविंग और investment साथ में साइमल्टेनियसली यूज़ किए जाते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि दोनों सेम है, है ना। सेविंग करना और अपने मनी को invest करना दोनों अलग चीज़ होती है, ठीक है। तो अब अगर हम investment की बात कर रहे हैं या सेविंग की बात कर रहे हैं तो इन दिनों पे आपने ध्यान देना होगा कि आप किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक। जब हम बात सेविंग की कहते हैं ना, तो सेविंग का मतलब क्या होता है, बचत करना। बचत मतलब क्या हो गया कि आपके पास जो भी कमाई है, आपके पास जो भी पैसे हैं, आप उसको साइड में रख रहे हैं, आप बचत कर रहे हैं। आपने सौ कमाया, सौ में से दो रुपये बचा के रख लिए कि फ्यूचर में हमें कोई प्रॉब्लम आए तो हमारे पास दो रुपये एक्स्ट्रा रहे, हम सारे के सारे खर्च ना कर दें। That is your saving. अब वो दो रुपये हमेशा संभाल के रख रहे हैं, है ना। इसी तरह जब भी आपकी इनकम होती है, आप उस कुछ पैसे को एक साइड कर देते हो, अलग से रख देते हो कि ये हम बचा के रखते हैं फ्यूचर के लिए, है ना। वो हम क्या कहते हैं, सेविंग। तो बेसिकली सेविंग में क्या होता है कि आप जो कमाए हैं, जो भी पैसा आपके पास है, उसको आप साइड रखते हो, आप उसको सेव करते हो, बचाते हो कि इतना पैसा, कुछ पैसा हमारे पास रहना चाहिए। बट investment की अगर बात करते हैं तो वो दूसरी चीज़ है। Investment क्या हो गया, जो आपने बचा के रखा है ना, उसी को इस तरह से लगाना, इस, इस तरह से invest करना कि आपको उससे ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिले। मतलब सेविंग का इस्तेमाल आप ऐसे करिए कि आप उससे फ्यूचर में ज़्यादा पैसे कमा सकें। मतलब उत-, वो जो पैसा आपने बचा के रखा है उस पैसे से आप और पैसा कमाएँ। इसीलिए कहते हैं investment का मतलब होता है अपने पैसे का इस्तेमाल करके और पैसा बनाना, है ना। बेसिकली ये याद रखिएगा, investment करने के बाद जब भी कही जा रही है, इसका मतलब मनी से मनी बनाना, है ना, पैसे से पैसा बनाना। अगर दो है तो दो से बीस कर देना उस चीज़ को। आप कुछ और नहीं कर रहे हैं, आप बिजनेस करने नहीं जा रहे हैं, आप, अ, एग्रीकल्चर का काम करने नहीं जा रहे हैं, आप ऐसा कुछ नहीं। Investment करने का मतलब क्या हो गया, अगर हम फाइनेंशियल टर्म में बात कर रहे हैं तो फाइनेंशियल टर्म में investment कहने का मतलब हो गया कि आपने अपने पैसे का इस्तेमाल ऐसा किया कि इसी पैसे से आपने एक्स्ट्रा पैसे बना लिए, आपने प्रॉ-, पैसे से पैसा बनाया, प्रॉफिट कमाया और इनकम जनरेट करी। Is it clear? So savings और investment दो अलग टर्मिनोलॉजी है, ये क्लियर रखिएगा। सेविंग जस्ट बचत है ना, बचत बचा के रखना, साइड में रखना, और सेविंग अकाउंट खुलवा दिया तो कुछ परसेंट के इंटरेस्ट पे उसको संभाल के रखें फ्यूचर के लिए, कल को ज़रूरत पड़े तो हम उससे इस्तेमाल कर सकें। पर investment कहता है कि ये जो संभाल के आपने रखा है कुछ सालों के लिए, कभी पैसे की ज़रूरत पड़ेगी ना, उसको ऐसी जगह लगाइए कि जिससे आपका पैसा और ज़्यादा हो जाए। अगर आपने दस रखा है तो दस का आप सौ बना लीजिए, दस का आप बीस बना लीजिए, मतलब उस पैसे से आप उसी पैसे से और ग्रो करिए, that is investment. So basically investment क्या हो गया? investment एक प्रोसेस हो गया जहाँ पे हम अपने पैसे को किसी चीज़ में लगाते हैं, ऐसी चीज़ में लगाते हैं जिससे वो ग्रो कर रहा हो, जिससे उससे पैसा बन रहा हो, जिससे हमें गेन मिल रहा हो, उसकी वैल्यू बढ़ रही हो, तो हम उसको क्या कहेंगे कि हमने पैसा invest कर दिया है ना। अब वो जो किसी चीज़ में लगाने की बात करते हैं जो हमें इंक्रीज़ कराएगा, हमारी वैल्यू को बढ़ाएगा, हमें और पैसा देगा और मनी करेगा या ग्रो करेगा, वो क्या चीज़ हो सकती है? वो कुछ भी हो सकता है, वो स्टॉक हो सकता है, बॉन्ड हो सकता है, डिबेंचर हो सकते हैं, रियल एस्टेट हो सकती है, ज्वेलरी हो सकती है, कमोडिटीज, मतलब कुछ भी। आपका फिजिकल एसेट्स हो सकता है, फाइनेंशियल एसेट्स होता है, कोई भी एसेट हो सकता है जिसमें आपने अपने पैसे को लगाया और इसलिए लगाया कि अब इससे और पैसा बन जाए, दैट इज़ investment. क्लियर है? तो investment मतलब अपने पैसे को, अपने बचाए हुए पैसे को ऐसी जगह पे invest करना, ऐसी सिक्योरिटीज़ में, ऐसे एसेट्स में invest करना, ऐसे एसेट्स में पैसे को लगाना जो आपके एसेट्स की वैल्यू को इंक्रीज कर दे। जब भी मैं टर्म एसेट्स यूज़ कर रही हूँ, एसेट्स का मतलब हो गया फाइनेंशियल या फिजिकल एसेट्स, कोई भी। अब फाइनेंशियल एसेट्स मतलब वो सिक्योरिटीज़ वगैरह हो गई, बॉन्ड, डिबेंचर, शेयर्स, कुछ भी, है ना। और वहीं पे जब फिजिकल एसेट्स की बात कर रहे हैं तो जैसे रियल एस्टेट हो गया, ज्वेलरीज हो गई, कमोडिटीज़ हो गई, तो किसी भी इस तरह की किसी भी एसेट्स में अपना पैसा लगा रहे हैं जिससे इस एसेट्स की वैल्यू इंक्रीज कर जा रही है और ग्रो कर रही है, तो हम उसे कहते हैं कि हमने investment कर रखी है। सो investment पैसे से पैसे को बनाने कहते हैं, है ना। अपने बचाए हुए पैसे को ऐसी जगह करो कि ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिले, इंटरेस्ट आए, अच्छा पैसा बन के आए, है ना। अब आप सोचिए सिंपली कि आपको लगता है कि आपको पाँच साल दस साल के लिए, पाँच साल के बाद आपको दस लाख रुपए चाहिए, तो आप क्या करिए, आप थोड़ा थोड़ा पैसा बचा के रखिए कि जो दस साल है, दस साल के बाद हमें दस लाख रुपए मिल जाए या पाँच साल के बाद हमें वो दस लाख रुपए मिल जाए। तो आप फाइव ईयर्स तक थोड़ा थोड़ा पैसा करके बचा रहे हैं, है ना। थोड़ा थोड़ा पैसा बचाते हुए आप पाँच साल तक दस लाख तैयार कर ले। एक तो ये तरीका है। एक तरीका ऐसा है कि आज ही मेरे पास जो पैसा है उसे हम ऐसी चीज़ में लगा दें कि पाँच साल के बाद हमें वो दस लाख रुपए बन के मिल जाए। तो हम दस लाख इकट्ठा नहीं किए, बचाए नहीं, बल्कि हमने अपने पैसे को ऐसी जगह लगा दिया, थोड़ा बहुत जो भी पैसा हमारे पास था उसको हमने ऐसी जगह लगा दिया कि वही पैसा हमारा दस लाख बन गया। तो दैट इज़ योर investment. और पहला वाला क्या हो गया? सेविंग हो गया। Is it clear? सो ये जो हम investment करते हैं ना, ये investment हमें बहुत मदद करता है। मतलब कहते हैं ना, investment करना क्यों है, क्यों करें investment? Investment करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि investment आपको हेल्प करता है किन चीज़ों में, आपकी इन्फ्लेशन की कॉस्ट को मीट आउट करने में। जब भी बात इन्फ्लेशन की कॉस्ट को मीट आउट करने की कह रहे हैं, इसका मतलब समझ लीजिएगा। इन्फ्लेशन आपने सब सबने सुना होगा। इन्फ्लेशन टर्म को अगर बहुत सिंप्लीफाई करूँ तो इसका मतलब ये होता है।
कि जो चीज़ आज आपको दो रुपये में मिल रही है ना, कल वही चीज़ वो बीस रुपये में मिलने वाली है। मतलब क्या हो गया? इसका मतलब क्या हो गया? दो दो जो चीज़ दो रुपये में मिल रही है वो चीज़ कल को बीस रुपये में मिलेगी। चीज़ तो वही है, है ना, प्रोडक्ट तो वही है, पर आज हमको दो रुपये में मिल जा रही है और कल हमें वही बीस रुपये में मिलेगी। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब वही हुआ कि ये जो रुपया था, जो दो रुपये में वो चीज़ खरीदने की पावर रखता था, उसकी वैल्यू, उसकी जो ये रुपये था ना, उसकी वैल्यू गिर गई। जो दो मिलके एक चीज़ को खरीद सकते थे, अब बीस मिल रहे हैं तब उसी चीज़ को खरीद पा रहे हैं। तो चीज़ तो वही रह गई, पर रुपए की वैल्यू, मनी की वैल्यू क्या हो गई? डिक्रीज हो गई, है ना। इसीलिए क्या हो गया? प्राइस बढ़ गया। प्राइस बढ़ने का क्या मतलब हो गया? ऐसा समझिए, पावर से उसको इन्फ्लुएंस कर लीजिए कि एक ही चीज़ था जिसको उठाने के लिए दो लोग लगते थे, मतलब दो रुपये मतलब दो लोग लगते थे, तो उनकी पावर कैसी थी? अच्छी थी, है ना। अभी उसी चीज़ को उठाने के लिए बीस लोग लग रहे हैं, इसका मतलब अब बीस लोगों की पावर मिला के उस चीज़ को उठा पा रही है, सेम चीज़ को। पहले वही चीज़ दो लोग उठा लेते तो पावर क्या हो गई? घट गई ना, वैल्यू क्या हो गई? घट गई, तभी तो बीस लग रहे हैं। तो इसीलिए उस चीज़ की प्राइस क्या हो जाती है? बढ़ जाती है और मनी की जो वैल्यू है वो डिक्रीज कर जाती है, दैट इज़ इन्फ्लेशन। तो अब आज अगर हम कोई चीज़ बचा बचा के पैसा रख रहे हैं, हम हम सोच रहे हैं हम ये चीज़ खरीदेंगे, तो आज हम जितना सोच रहे हैं कि इस ये चीज़ इतने में मिल जाती है, इसको हम चलिए दो चार साल बाद खरीदते हैं, और उसके लिए दो चार साल तक पैसे इकट्ठा कर रहे हैं, तो क्या वो सामान दो चार साल बाद उतने का ही मिलेगा? नहीं। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि समय के साथ साथ पैसे की वैल्यू घटती जा रही है। इसका मतलब क्या निकला कि अगर पैसे की वैल्यू घट रही है, उसका पावर घट रहा है, तो अब उसी चीज़ को खरीदने के लिए ज़्यादा पैसे लगेंगे, मतलब प्राइस बढ़ जा रही है। तो ये इन्फ्लेशन की वजह से जो प्राइसेस हैं वो बढ़ जाते हैं, मतलब जो आपको खरीदने का खर्चा है, जो कॉस्ट है, वो बढ़ जाएगी। तो अगर हम investment करते हैं, बचा के रखेंगे तो, तो हम यही सोच के रखेंगे इतना इतना बचाते हैं, जो होगा देखा होगा फ्यूचर में करेंगे। पर अगर हम investment करेंगे तो हम इस चीज़ को ध्यान में रख पाएंगे कि इन्फ्लेशन अगर बढ़ रहा है, अ, मतलब अब फ्यूचर में प्राइसेस बढ़ जाएंगे, तो मेरा पैसा भी इस तरह से बढ़े कि वो इन्फ्लेशन की वजह से जो प्राइस में इंक्रीज़ हो रहा है, जो प्राइस हाइक हो रही हैं, उसको मीट आउट कर सके। अगर अगर दो रुपया जो कोई सामान आज दो का मिल रहा है और कल को वो बीस रुपये का मिलने वाला है, तो आज मैं पैसे को अगर invest कर रही हूँ तो कल वो पैसा बीस तो दे ही दे, एटलीस्ट बीस से पच्चीस दे कि हम वो सामान बीस का खरीद सकें और अपना चीज़ रख सकें और एक्स्ट्रा पैसा कमा सकें। तो ये चीज़ कहने का मतलब हुआ कि आप जब भी investment करते हैं तो investment ज़रूरी इसीलिए है कि आप ये जो इन्फ्लेशन का खर्चा है, जो प्राइसेस भाग रही हैं, बढ़ रही हैं, जो सौ की चीज़ कल को पाँच सौ में मिलने वाली है, आप उस खर्चे से मीट आउट कर सकें, उस खर्चे को बियर कर सकें, है ना, उस हाई प्राइस को मीट आउट कर सकें। तो इसलिए investment करना ज़रूरी है। ऐसा कैसे होता है पता है आपको? ये ऐसा ऐसे होता है कि जो इंटरेस्ट से हमको रिटर्न मिलता है ना, तो वो rate of return real rate of return होना चाहिए। अब रियल रेट ऑफ रिटर्न क्या होता है वो हम एक अलग टॉपिक बना के उसको डिस्कस कर लेंगे। सो इन्फ्लेशन ये investment की वजह से इन्फ्लेशन मीट आउट इसी वजह से हो पाती है क्योंकि हम रियल रेट ऑफ रिटर्न पे ध्यान देते हैं। Is it clear? दूसरी चीज़, investment करने से और क्या फ़ायदे हैं कि हमारा जो बचाया पैसा, बचत हम बचाए जा रहे हैं, बचाए जा रहे हैं, उसको रखें एक जगह पे, वो ऐसे पड़ा नहीं रहता है, उसका एक सही इस्तेमाल होता है। उसी पैसे को लगा के हम उससे पैसा कमा रहे हैं, है ना, पैसे से पैसा कमा रहे हैं। पैसा पड़ा हुआ है, रखा हुआ है, क्या फ़ायदा? उसी पैसे को आपने invest कर दिया, उसी पैसे को किसी चीज़ में लगा दिया और अब वो और बढ़ गई। एग्जाम्पल के लीजिए रियल एस्टेट, रियल एसेट्स में हम फिजिकल एसेट्स की बात करते हैं क्योंकि सिक्योरिटीज़, मान लीजिए आपके कॉन्सेप्ट में अभी सिक्योरिटी समझना पड़े, टाइम लगे, तो एकदम सिंपल समझिए प्रॉपर्टी है ना, रियल एस्टेट, फिजिकल एसेट्स की बात करते हैं। अब आपके पास मान लीजिए पंद्रह लाख रुपए है, तो पंद्रह लाख रुपए आप ऐसे संभाले रखिए, तो या तो आप संभाले रखिए, सेविंग बैंक में डाल दीजिए, दो परसेंट तीन परसेंट का इंटरेस्ट पाइए, तो वो भी कितना ही है, कोई फ़ायदा नहीं उसका। पंद्रह लाख वैसे के वैसे रखे रहिए, या फिर आप उस पैसे से प्रॉपर्टी खरीद लीजिए। तो मान लीजिए आपने एक ज़मीन खरीद ली पंद्रह लाख में, अब यही पंद्रह लाख की ज़मीन जो आज आपने पंद्रह लाख लगाया, आप पाँच साल बाद जाएंगे तो मार्केट अगर अच्छा रहा, वहाँ का लोकेशन डेवलप हो गया, तो वही पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी पच्चीस लाख पैंतीस लाख में बिकने लगेगी। तो अब जब आप उसे सेल करेंगे तो थर्टी फाइव लैक्स पा जाएंगे। तो वही पंद्रह लाख या तो आप बचा के रख लेते, या पंद्रह लाख को ऐसे एसेट्स में लगा दिया कि अब वो पंद्रह लाख क्या बन गया, पैंतीस लाख बन गया, पच्चीस लाख बन गया, जो भी बन गया, मतलब आपको रिटर्न ज़्यादा का मिल गया। सो ये है investment. Investment अर्न करता है, रिटर्न आपको देता है आपके बचाए हुए पैसे से, पैसे से पैसा बना रहा है ये आपको, ठीक है। Investment आपको और हेल्प करता है कि अगर आपका स्पेसिफाइड कोई गोल है फ्यूचर में कि मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, तो आप उस पर्पस को ध्यान में रखते हुए investment कर सकते हैं। जैसे मुझे पता है कि जैसे कि पाँच साल के बाद मुझे इस तरह का खर्चा लगने वाला है, तो हम आज ही इस तरह से invest कर दें कि पाँच साल के बाद उतना पैसा मेरे पास इकट्ठा हो जाए, या तो हम बचत करें और या हम investment इस तरह से कर दें कि पाँच साल बाद हमें जिस पर्पज़ के लिए जितना पैसा चाहिए वो हमको मिल जाए, या हमें पता है कि हमें बीस साल बाद इतने फंड की ज़रूरत है, तो हम आज ही ऐसी जगह investment कर दें कि हमको बीस साल के बाद उतना फंड मिल जाए। तो that is investment. आपका जो भी स्पेसिफाइड गोल है, आपका जो स्पेसिफिक गोल है लाइफ का, आप उसको भी अचीव कर सकते हैं किससे, investment के थ्रू। इसके साथ ही जो बचत की खूबी है कि बचत कहता है ना कि फ्यूचर में पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो जाए, इसलिए बच, कुछ पैसे बचा के रखना चाहिए, तो बट वो वैसे बात है investment वो भी पूरा करता है। फ्यूचर में कुछ भी अनसर्ट अनसर्टेनिटीज़ आती हैं आपके सामने, क्योंकि फ्यूचर अनसर्टेन है, कोई भी अनसर्टेनिटीज़ आती हैं तो आपके पास पैसा है कि आप उसको बियर कर सके, उस अनसर्टेनिटीज़ को मीट आउट कर सके, है ना, उसके लिए आपके पास फंड रहेगा, तो उसकी भी प्रोविजनिंग करता है। सो investment इसीलिए ज़रूरी है। रिक्वायर्ड क्यों है investment करना? क्योंकि ये आपकी इन ज़रूरतों को पूरा करता है, इनके लिए आपको हेल्प करता है, इसलिए investment करना चाहिए, ठीक। पर जब भी आप investment करने जा रहे हैं तो चीज़ क्या ध्यान रखनी है आपको, ध्यान रखने से हम कहते हैं गोल्डन रूल ऑफ investment क्या है। पहली बात तो investment जितनी जल्दी शुरू कर दीजिए उतना अच्छा है, मतलब invest अर्ली।
इन्वेस्ट अर्ली का क्या मतलब हो गया कि अगर आप आज से ही शुरू कर रहे हैं तो आपके पैसे को उतना टाइम मिल जा रहा है आगे बढ़ने के लिए। कंपाउंडिंग एक टर्म होता है। कंपाउंडिंग मतलब आपने कुछ कमाया, उस पर इंटरेस्ट मिला। अब कंपाउंडिंग का मतलब क्या हो गया, अब आपका वो इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा, अब फिर इंटरेस्ट पे आपको फिर से इंटरेस्ट मिलेगा। मतलब अमाउंट पे तो मिलता मिलता, जो इंटरेस्ट का पैसा है वो ऐड ऑन हो गया, अब उस पर इंटरेस्ट मिलेगा, फिर वो भी ऐड हो गया, फिर उस पर मिलेगा। तो मतलब इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट कमाते जा रहे हो आप, है ना। तो कंपाउंडिंग बहुत बड़ा फैक्टर होता है किसी भी पैसे को ज़्यादा करने के लिए। और जब भी हम investment की बात करते हैं तो जनरली क्या होता है, ये कंपाउंडिंग चीज़ें हो जाती हैं। कंपाउंडिंग में टाइम फैक्टर बहुत मैटर करता है। पैसा जितने ज़्यादा साल के लिए रहेगा, मतलब सौ रुपये अगर पाँच रुपये का इंटरेस्ट मिला आपको, तो अभी एक सौ पाँच रुपये पे आपको पाँच साल तक का इंटरेस्ट मिलेगा। वही आप क्या कर रहे हैं, लास्ट में लास्ट ईयर सौ रुपये लगाएँगे तो एक ही साल का इंटरेस्ट मिलेगा। अब एक सौ पाँच पे पाँच साल हर साल इंटरेस्ट थोड़ी मिलेगा, तो पाँच रुपये पे एक्स्ट्रा पैसा हर साल मिल रहा है। तो कंपाउंडिंग कहते हैं ना कि आपको जितना लंबे समय के लिए आप लगाते हैं ना उतना फ़ायदा देता है कंपाउंडिंग। तो इसीलिए जितना जल्दी हो सके investment करिए और investment के साथ रेगुलर करिए। ये नहीं कि एक बार कर दिए काम ख़त्म, नहीं, आप इसको करते रहिए। अलग अलग तरह के investment होते हैं, मतलब अलग अलग तरह के एसेट्स होते हैं जिसमें आपको investment करना होता है, और वो एसेट्स का नेचर ही डिफाइन करता है कि भाई किस तरह से आपको investment करना चाहिए। जैसे अगर आपने म्यूचुअल फंड कर लिया, आपने एसआईपी कर ली, तो आपको रेगुलरली investment करना ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप रेगुलर करते रहेंगे एक लमसम अमाउंट तो आपके लिए फ़ायदा रहेगा, है ना। और तीसरी बात कि हमेशा फ़ायदेमंद investment वो होता है जो लंबे समय के लिए होता है। आज लगाया पैसा कल ही निकाल लीजिए तो थोड़ी ना फ़ायदा मिलेगा। आप पैसा लगाइए, उसको रहने दीजिए, उसको ग्रो करने का टाइम दीजिए, उसको टाइम दीजिए कि वो कंपाउंड हो सके, फिर आपको अच्छा रिटर्न देगा। तो लॉन्ग टर्म में investment अच्छा होता है। तो तीन गोल्डन रूल क्या कहता है, अर्ली इन्वेस्ट, जिस भी एज में हैं आप, आप पैसा लगाना शुरू कर दीजिए। दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, जो भी एज आपकी पॉकेट मनी है, आप पॉकेट मनी से जो भी आप छोटा मोटा investment कर सकते हैं, एक एस आई पी ले सकते हैं, एक आर डी खुलवा सकते हैं, एक पी एफ खुलवा सकते हैं। आप बस लगाइए हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, जो भी आप पाते हैं महीने में डालते चले जाइए। तो करिए, रेगुलर करिए, हर महीने डालिए, हर साल डालिए आप, है ना। और रखा रहने दीजिए, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल के लिए उसको रखा रहने दीजिए, भूल जाइए। वो पैसा फिर जो आपको देगा वो है investment का रियल मीन। तो that is all about investment. I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि investment क्या है, सेविंग्स नहीं, investment एग्जैक्टली क्या है। So wish you all the best, thank you so much.